नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूटूब चानल डीटेच ट्रिक्स वर्ड में दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप अपने आपको यहां पर दोस्तों आपको सुरू से लेकर अंतर तक देखना तभी आपको पूरी जानकार मिल पाएगी और दोस्तों आप सभी की रिक्वेस्ट में यह वीडियो बना रहा हूँ तो इस वीडियो को आप एक लाइक जरूर कीजिए और अगर आपने अभी तक हमारे इस यूटूब चैनल को सब्सक्राइब निक्या सब्सक्राइब कर दिए साथ में बेल आइकन को दबाके ओल पर क्लिक कर दिए तो यहां पर देख सेटलाइट एडड करने के लिए आपको अपने सेटलाइट लिस्ट में तो दोस्तों कुछ इस तरह से इंस्टलेशन ओपन अब आपको दोस्तों नए सेटलाइट एड करने के लिए रेड बटन दबाना तो यहां पर दोस्तों इस तरह से ओप्सन ओपन होगा तो यहां पर ओके करने के बाद में दोस्तों आपको इसमें नाम डालना है तो मैं यहां पर देखके डिडिफिडिस लिखूंगा और उस यह satellite चव हो सके तो यह देखिए satellite हो चुका है इसके बाद आपको remote से right button कि रहाँ पीटन दबाना है राइट भटन दबाके दोस्तों आपको ln-frequency सेलेक्क करने है दोस्तों C-band-satellite के लिए आपको ln-frequency 0-5030 रखनी है और यहाँ पे kv-band के satellite होती है उनके लिए आपको LN Frequency युनिवर्सल रखनी है तो यहाँ पे जो डुटी फीडिस का सेटलाइट है वो के भी बेंड गा है तो आपको यहाँ पे युनिवर्सल सत्यानपचास दस शससो स्लेट करना है इसके बाद में दोस्तों आपको अपको इसमें ट्रांसपोंडर है कहना है तो दोस्तों आपको ट्रांसपोंड़र का ओप्सन वह यहाँ पे आजाएगा तो दोस्तों यहाँ पर जो transponder का option है वो यहाँ पर आ जाएगा तो देखिए दोस्तों कोई भी transponder यहाँ पर अभी save नहीं है तो यहाँ पर नया aid करने के लिए आपको red button दबाना है और उपर यहाँ पर frequency डालनी है तो frequency है दोस्तों 11-550, symbol rate 3500 रहेगी, poly TV रखनी है और इसको save कर देना है दोस्तों यह सबसे strong transponder है तो इस frequency पर दोस्तों आपके सबसे ज़्यादा signal आना चाहिए तो यहाँ पर देखिए दोस्तों सिंगनल बहुती है अच्छी तरी किसे आ रहा है क्योंकि जो मेरे डिस है वह भी side bank से set है जाने के बाद में दोस्तों आपको satellite पे ok करना ह और यहाँ पर आपको blue button दबाना है ताकि आप इसे scan कर सके तो यहाँ पर blue button दबाने पर एक menu open होगा तो यहाँ पर दोस्तों आपको FTA only को yes रखना है और जो यहाँ पर scan mode दिखाए दे उसको आपको blind scan करना है और उसके बाद में आपको search पर जाके ok कर देना है blind scan नहीं करें दोस्तों जब भी आप अपने septo box को scan करें उसके बाद में आपको search पर ok कर देना है इसके बाद में आप देखेंगे कि आपके जो septo box में channel आने शुरू हो जाएंगे क्योंकि हमारा septo box है वो यहाँ पर blind scan हो रहा है तो देखते हैं यहाँ पर channel आ रहे हैं तो यहाँ पर दे तरह से scan कर सकते हैं तो उमीद करता हूं दोस्तों आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी मिल गई होगी अगर दोस्तों आप मेरे द्वारा दीगे जानकारी से संतुष्ट है तो इस वीडियो को like कर दिए अपने सभी दोस्तों को share कर दिए अगर आप हमारे इस YouTube चैनल प अगली वीडियो में धन्यवाद दोस्तों